हेलो फ्रेंड्स, तो दोस्तों अब मैं बताने वाला हूं आपको बीएसएफ की बहुत बड़ी भर्ती देखने को मिल रही है। दोस्तों बीएसएफ की भर्ती आ गई है, बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको मैं देने वाला हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो ये होने वाली है। बीएसएफ की जो नोटिफिकेशन है वो आउट कर दी गई है, है ना। बीएसएफ के लिए चयनित पद आ गए हैं, पद आ गए हैं और आपको इसमें बहुत ही बढ़िया आपके लिए ये सोने पर सुहागा होगा दोस्तों, क्योंकि बीएसएफ ने निकाल दी है अपनी भर्ती और इस भर्ती के तहत आप बन सकते हैं पैरा कमांडो। तो दोस्तों पैरा कमांडो की भी जो भर्ती है वो दोस्तों आने वाली है और उसके साथ ये बम्पर भर्ती भी आ चुकी है। आर्मी आपके लिए बहुत बड़े ये लेकर आ रही है, बहुत ही भर्तियां लेकर आ रही है बीएसएफ के लिए। तो दोस्तों आज बात करते हैं बीएसएफ की भर्ती के लिए बीएसएफ कमांडो आप कैसे बन सकते हैं, वो भी ये दोस्तों ये सोल्जर भर्ती नहीं है, ये ग्रुप ए भर्ती है, बी भर्ती है, सी भर्ती है, तीनों भर्तियाँ दोस्तों आर्मी लेकर आई है, बीएसएफ लेकर आई है। बीएसएफ मतलब बॉर्डर सिक्योरिटी पुलिस, ठीक है। तो आपको बताने वाला हूँ कितने चयनित पद होंगे और उसकी सैलरी क्या होगी, उसकी वैकेंसी कितनी है, सब कुछ बताने वाला हूँ इस वीडियो में। और आपको बताने वाला हूँ उसकी सैलरी कितनी होगी, कम से कम 80 से पिचासी हज़ार के ऊपर, मतलब लाख में सैलरी आपकी दोस्तों होने वाली है। और इसके लिए योग्यता क्या होगी इस वीडियो में पूरी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो में बने रहिए। चलिए देख लेते हैं सारी चीज़ें, दिल्ली आपको बता देते हैं। हाँ तो दोस्तों आर्मी में जाने के लिए आपके लिए जो आपका सपना है पैरा कमांडो बनने का, उसके लिए ये बिल्कुल सीधी भर्ती है। मैंने आपको बताया था जो कि डायरेक्ट एंट्री होती है वो तो डायरेक्टली आपकी रैली होती है, उसके लिए तो मैं आपको बताऊंगा ही। और दोस्तों अगर आपने आर्मी में जाने का सपना है और आर्मी से बनने का, पैरा कमांडो बनने का सपना है, तो दोस्तों ये जो बीएसएफ की भर्ती आने वाली है ये आपके लिए बहुत बड़ा मौका होने वाला है। अगर आप अभी आर्मी में या फिर बीएसएफ में अगर आप भर्ती हो जाते हैं, उसके बाद आपकी पैरा कमांडो की जस्ट आपके इसके जस्ट बाद आपके पैरा कमांडो की जो भर्ती आने वाली है, और अगर आप बीएसएफ में हो जाते हैं तो दोस्तों आप डायरेक्ट रैली भी दे सकते हैं और आप आर्मी से होते हुए आप पैरा कमांडो की वो जो वैकेंसी है वो भी दे सकते हैं दोस्तों। ये आपके लिए सोने पे सुहागा है। दोस्तों मैं आपसे आज हाथ जोड़कर विनती करता हूँ, आपकी मेहनत को दोगुनी कर दो, सुबह भागने जाओ, डेली भागने जाओ, अपने फिजिकल को हंड्रेड परसेंट करो। और दोस्तों अगर मैं आपके साथ हूँ और फिर मैं आपके साथ हूँ, आपको हर चीज़ हंड्रेड परसेंट आपकी बिल्कुल चीज़ें बताकर आपको बताऊँगा, मतलब कोई भी चीज़ होगी जो भी इंपॉर्टेंट होगी वो सब चीज़ आपको बताऊँगा रैली से रिलेटेड और डायरेक्ट एंट्री से रिलेटेड। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा लेना, जिससे आपको नोटिफिकेशन पहुँचती जाए जो भी चीज़ में जो भी अपडेट मैं डालूं। दोस्तों मेहनत करिए, मैं भी आपके साथ मेहनत करूंगा, बहुत मतलब हम सब दोनों ही मेहनत करेंगे तभी आपका चयन होगा, और अगर आपका चयन होगा तो मुझे सबसे पहले बहुत बड़ी खुशी होगी। दोस्तों अब बात करते हैं इस वीडियो में हम लोग क्या बताने वाले, पोस्ट को बताने वाले, वैकेंसी बताने वाले हैं। ओके, तो हम लोग सैलरी के बारे में बात करेंगे। ईच पोस्ट आठ पोस्ट हैं, टोटल कितनी पोस्ट हैं, आठ पोस्ट। सारी चीज़ें बताऊंगा इस वीडियो को, बिल्कुल अंत तक देखिएगा वीडियो।
एलिजिबिलिटी मतलब योग्यता बताऊँगा आपको इस, है ना, इस पोस्ट के लिए, और अप्लाई कैसे करना है वो भी आपको बताऊँगा, कहाँ अप्लाई करना है, कैसे अप्लाई करना है, सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में बने रहिए लास्ट तक, तब तक लिए देख लेते हैं, चलिए आगे बता देते हैं। हाँ तो दोस्तों चलिए आपको बता देते हैं वैकेंसी के बारे में। देखिए वैकेंसी के बारे में आपको बताने से पहले आपको मैं बता दूँ, देखिए मैं पहले आपको बता देता हूं कि bsf recruitment आ चुका है। ग्रुप ए बी सी के पदों में निकल रही है भर्ती। बीएसएफ ने मांग रहा है, जो बीएसएफ है border security force, वो आवेदन मांग रहा है। दोस्तों अब बात करते हैं पहली पोस्ट, आधिकारिक पोस्ट है, मैं आपको बता दे रहा हूं, ऑफिसर बनेंगे जाके, डायरेक्टली ऑफिसर लेवल पोस्ट है। आप जाकर क्या बनेंगे, आप दोस्तों बनने वाले हैं ऑफिसर बनेंगे जाकर, ठीक है, सीधे ऑफिसर में रिक्रूटमेंट होगा। पहली पोस्ट है कैप्टन पायलट। देखिए दोस्तों आपको मैं बता देता हूं, पहली जो पोस्ट है आपकी वो है दोस्तों कैप्टन पायलट। इसकी वैकेंसी कितनी है आपको बता देता हूं, इसकी वैकेंसी है पांच वैकेंसी है। सैलरी कितनी होगी, तीन लाख से तीन लाख पचास हजार की जो सैलरी है आपकी वो आपको दी जाएगी, प्रमाणित की जाएगी दोस्तों। अब चलते हैं सेकंड पोस्ट पे। देखिए सेकंड पोस्ट जो है वो है दोस्तों कमांडेंट पायलट की। वैकेंसी कितनी है दोस्तों बता देता हूं आपको, वो है छह वैकेंसी। सैलरी कितनी मिलेगी आपको, दो लाख से दो लाख तीस हजार आपकी सैलरी दोस्तों होगी इस पोस्ट पर। आगे देखते हैं तीसरी जो पोस्ट है वो है डेप्यूटी चीफ इंजीनियर की। वैकेंसी पांच है और सैलरी तीन लाख तैंतीस हजार आपकी होगी दोस्तों। फोर्थ की बात करते हैं सीनियर एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर की आपकी पोस्ट है और दोस्तों इसमें वैकेंसी कितनी होगी, ग्यारह वैकेंसी है। सैलरी कितनी मिलेगी, दो लाख से तीन लाख के बीच में आपकी सैलरी को रखा गया है दोस्तों। अब बात करते हैं पांचवी, पांचवी जो पोस्ट है वो है जूनियर एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर। आपने ऊपर देखा सीनियर, अब बात करते हैं जूनियर। देखिए जूनियर के लिए आपकी जो वैकेंसी है वो है सोलह। कुल पद कितने हैं दोस्तों, सोलह पद हैं और सैलरी कितनी है दोस्तों, एक लाख चालीस हजार। तो दोस्तों ये जो सैलरी दी गई है, जो सैलरी जो आर्मी की तरफ से, जो बीएसएफ की तरफ से, वो काबिलियत तारीफ सारी सैलरी है। और ये आपके लिए, ये आपके जुनून के लिए, ये आपके लिए बहुत बड़ा मौका होने वाला है अपने सपने को पूरा करने के लिए, तो आर्मी में जाने के लिए, ठीक है। और सिक्स्थ की देखते चलिए आगे बढ़ते हैं। सिक्स्थ जो वैकेंसी आई है वो दोस्तों है इक्विपमेंट ऑफिसर। इसकी जो वैकेंसी आई है वो पांच वैकेंसी है। टोटल कितनी वैकेंसी है, पांच। और सैलरी कितनी होगी आपकी, एक लाख बीस, एक लाख बीस हजार सैलरी दोस्तों आपकी है, रखी गई है इस पर। आगे चलते हैं और दो पद रह गए हैं, वो है सब इंस्पेक्टर की। सब इंस्पेक्टर एसआई, बीएसएफ में आप सब इंस्पेक्टर बनेंगे जाकर, और आपकी जो वैकेंसी दी रखी गई है वो नौ वैकेंसी है टोटल। और सैलरी कितनी होगी आपकी, सैलरी दोस्तों होगी आपकी एक लाख पचपन हजार सैलरी आपकी दोस्तों यहाँ पर रखी गई है, ठीक है। आगे चलते हैं बीएसएफ गनर। दोस्तों जो गनर होते हैं, जो बीएसएफ में जो border security force होती है, जो बॉर्डर पर तैनात होती है हम लोग के लिए, देश के लिए जो सेवा करती है, ठीक है, देश के लिए सेवा करती है, हर समय तैनात रहती है, उन, वो जो उनके जो गनर होते हैं उनकी जो वैकेंसी भी निकली है दोस्तों, पांच वैकेंसी है, इसलिए आवेदन उन्होंने बीएसएफ ने आवेदन इसके लिए मांगी है दोस्तों। सैलरी कितनी होगी इसके गनर की, बीएसएफ गनर की, वो होगी एक लाख सिक्सटी फाइव थाउजेंड, ठीक है, पैंसठ हज़ार, मतलब एक लाख पैंसठ हज़ार इसकी दोस्तों सैलरी होगी। अब बात करते हैं इसकी योग्यता क्या होगी, इसकी एलिजिबिलिटी क्या होगी, उसके बारे में आपको मैं बता देता हूं दोस्तों। चलिए आपको देख लेते हैं, देख लेते हैं बीएसएफ के लिए रिक्रूटमेंट के लिए जो योग्यता होने वाली है वो देख लेते हैं। भारत सरकार, राज्य सरकार, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के विभिन्न मंत्रालयों विभागों के सेवारत और सेवानिवृत्त व्यक्ति ही कर सकते हैं आवेदन।